हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ मैथ्स एनसीईआरटी में कठिन अवकलन पढ़ा रहा हूं, जिसमें प्रश्नावली फाइव सी पॉइंट वन में ये पार्ट फोर है और इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन कराए जाएंगे काफ़ी महत्वपूर्ण है, हेल्पफुल है और पार्ट थ्री अपलोड हो चुके हैं जो कि प्लेलिस्ट में क्रम से आपको मिल जाएंगे। और ये आखिरी वीडियो है फाइव सी पॉइंट वन का, जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है उनको करा दूंगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, पर ध्यान रखना उन्हीं क्वेश्चन कराता हूं जो कि पेपर में आने की संभावना रखते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को आप लोगों को अच्छे से तैयार कर लेना और उससे मिलते जुलते जो सिस्टम से यानी मेथड से क्वेश्चन रहते हैं उनको भी आपको कर लेना है। तो पहला क्वेश्चन है आपके पास, बाई कॉल देके रखा है टेन इनवर्स हो तो, टेन इनवर्स एक्स हो तो one plus x square d square by upon d x square plus two x d y upon d x equal zero का मतलब आपको सिद्ध करना है। तो बाई बराबर कितना देके रखा है, टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। एक्स के सापेक्ष अवकलन करना है तो d y upon d x कर दीजिए, इधर भी कर दीजिए d upon d x, tan inverse x. यदि मैं कह दूं डायरेक्ट में टेन इनवर्स एक्स का अवकलन वन प्लस एक्स स्क्वायर होता है तो बिल्कुल सिंपल तरीके से आप कहेंगे हाँ जी हाँ होता है ना। तो आपने देख लिया d y upon d x का मान, इतना देख लिया अपन ने। अब इसको यदि पक्षांतर कर दें स्टूडेंट तो वन प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा और d y upon d x हो जाएगा और इधर हो जाएगा वन। पुनः एक बार अवकलन कर दें, लिख देते हैं पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, पुनः एक्स के सापेक्ष क्या करने पर, अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर कर दीजिए एक्स के सापेक्ष अवकलन। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई है पहला फलन दूसरा फलन, तो देखिए पहला फलन डायरेक्ट कर रहा हूं ना, पहला फलन दूसरे का अवकलन मतलब डी अपान डी एक्स और d y upon d x, यानी d y upon d x का अवकलन कर रहा हूं, फिर प्लस दूसरा फलन पहले का अवकलन यानी d upon d x one plus x square equal इधर d upon d x one, one एक कांस्टेंट है वैल्यू है, इसका अवकलन जीरो आ जाएगा। तो देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर तो वन प्लस एक्स स्क्वायर रहने दीजिए, यहाँ पर d by upon d upon d x है, d y upon d x है, तो इसका अवकलन हो जाएगा d square by upon d x square plus d y upon d x हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर का वन का अवकलन जीरो हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स, ठीक है, इक्वल वन का अवकलन होता है जीरो। देखिए आंसर आ गया आपका one plus x square d square by upon d x square, two x को सामने ला दो, फिर d y upon d x equal zero, और यही आपको प्रूव करना था तो प्रूव्ड हुआ यानी सिद्ध हुआ। तो देखिए कितना इजी था और इजी क्वेश्चन ही पेपर में आएंगे, ध्यान रखिएगा। तो पहला क्वेश्चन कैसा लगा कमेंट में बताना आप लोग, ठीक है, और अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना और दूसरों के साथ शेयर कर देना। देखते हैं दूसरा क्वेश्चन।
दूसरा क्वेश्चन है आपके लिए y equal sine inverse x. देखिए वहां पर टेन इनवर्स एक्स था, यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स है। अवकलन करना है, ठीक है, तो हल करते हैं स्टार्ट, और जो भी सिद्ध करना आप देख रहे हैं। वाई इक्वल कितना देके रखा है, साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। अवकलन करेंगे तो d y upon d x हो जाएगा। यदि मैं साइन इनवर्स एक्स का अवकलन कह दूं तो कितना हो जाएगा, एक बार अवकलन का चिन्ह लगा देता हूं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि सर इतना भी डायरेक्ट नहीं करना है। अच्छा, साइन इनवर्स एक्स का अवकलन one upon one minus x square, वो भी रूट के अंदर। इसको पक्षांतर कर दो सेम पुराने क्वेश्चन जैसे, तो under root one minus x square. थोड़ा सा कंप्रोमाइज करना सीखें आप लोग। अब पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे, पुनः एक्स के सापेक्ष क्या करने पर, अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर। चलिए मेरा मेरे भाइयों अवकलन कर दीजिए। यहाँ पे भी दो फलन हो गया, पहला फलन दूसरा फलन, तो करते क्या है, पहला फलन, पहला फलन इसको बाहर ले लो, दूसरे का अवकलन मतलब d y upon d x का अवकलन, फिर होता बीच में प्लस दूसरा फलन डी अपान डी एक्स, पहले का अवकलन है root one minus x square. कुछ भी नहीं है, देखने को टफ लगता है, लेकिन यदि आप आसानी से करेंगे, मतलब सरल मेथड से करेंगे तो आसान से यही हल हो जाएगा। चलिए देखिए, इसको वन माइनस एक्स स्क्वायर रहने दीजिए, ये हो जाएगा d square y upon d x square. ध्यान देना यहाँ पे d y upon d x है तो रहने दो। अच्छा मैं आपसे कहूँ रूट टी का क्या होता है, तो one upon two root t होता है, ठीक है। और फिर डी अपान डी एक्स, जो भी इसको टी मानोगे, अंदर वाले को टी मानोगे तो उसका पुनः अवकलन होगा, और एक का अवकलन इधर जीरो हो जाएगा, तो अपन इधर जीरो कर देते हैं। कंप्लीट। चलिए यहाँ पर कुछ सुधारने लायक नहीं है, वन माइनस एक्स स्क्वायर रहने दें, d square y upon d x square रहने दें। यहाँ पर कुछ अभी अवकलन होगा, तो ये जो कांस्टेंट है ये d y upon d x के पहले ले आओ, और d y upon d x को लास्ट में बाद में करेंगे। देखिए तो एक स्टेप कर देते हैं ताकि आप लोग कंफ्यूजन ना हो, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। टू माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर देखें एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स हो जाएगा इक्वल जीरो। अच्छा एक काम करें, दो से दो काट दें तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए इतना। Under root one minus x square d square y upon d x square, ठीक, प्लस आपका d y upon d x है। यहाँ पर स्टूडेंट माइनस एक्स बचा, under root one minus x square बचा, इक्वल जीरो। पक्षांतर कर दो ना इसको इधर और इसको इधर, इधर और इधर, तो इधर गुणा होकर कितना हो जाएगा, वन माइनस एक्स का होल वर्ग हो जाएगा, ऐसा रहने दो। फिर कितना बचेगा मेरे भाई, d square y upon d x square बचेगा, ठीक है। और यहाँ पर ये जो बचेगा तो माइनस एक्स बचेगा, d y upon d x equal zero. इतना तो अभी तक दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
इसको पक्षांतर कर दें, क्या कर दें, पक्षांतर कर दें। तो वन माइनस एक्स स्क्वायर, वैसे तो एक स्टेप और इजी था लेकिन हो गया इतना लंबा चौड़ा है, माइनस का प्लस हो जाएगा तो एक्स इंटू, अच्छा d y upon d x का मान मैं रखना चाहता हूँ, d y upon d x, तो इसको पक्षांतर कर दो under root one minus x square को। वैसे तो स्टेप बहुत इजी था लेकिन थोड़ा सा टफ हो गया, कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई, ये वर्ग नहीं लगेगा, वर्ग कहाँ से आ गया, वर्ग नहीं लगेगा भाई, रूट रूट कट जाता है। तो इसका मान होगा one upon under root one minus x square. इसको पूरे को पक्षांतर कर दो तो d square y upon d x square, x बटे ये रूट है तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का हाफ कर दें और ये वन माइनस एक्स स्क्वायर है। इसको जब जोड़ेंगे तो तीन बटे दो आ जाएगा, तो एक्स बटे one minus x square, x square के पावर तीन बटे दो, यहाँ पर पावर एक है, यहाँ पर एक बटे दो है, एक बटे दो और एक को जोड़ोगे तो तीन बटे दो आएगा। और यही प्रूव करना था आपको, देख सकते हैं मेरे भाई जो भी क्वेश्चन में देके रखा तो वही चीज़ मैं तो प्रूव करा रहा हूँ। X upon one minus x square का थ्री बाई टू, मतलब पावर में है थ्री बाई टू। तो क्वेश्चन तो बिल्कुल ईजी है, है ना, छोटा सा क्वेश्चन दिख रहा था लेकिन थोड़ा सा खिंच गया, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप यदि बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपसे बन जाएगा। और इसको यदि चाहते तो आप सरल मेथड से भी कर सकते थे। कैसे, जैसे आपके पास इतना आया था, ये जो अंडर रूट था ना, इसको ऊपर में ले जाते तो माइनस हो जाता। मैं थोड़ा सा स्टेप आपको बता देना चाहता हूँ ताकि आप लोग को दिक्कत ना हो सके। तो देखिएगा थोड़ा सा यहाँ पे इसको कैसे करके आप कलन कर सकते थे और सरल मेथड बहुत इजी तरीके से। तो जब ये ऊपर जाता स्टूडेंट तो वन माइनस एक्स स्क्वायर ही रहता और माइनस थ्री बाई टू हो जाता, ठीक। इसका जब अवकलन होता तो क्या होता, इसको टी मानती तो ये माइनस तीन बटे दो साम, सामने आता और वन माइनस एक्स स्क्वायर का ऐसा करते माइनस तीन बटे दो फिर माइनस वन अवकलन होता है और फिर इसका अवकलन करते तो वन का जीरो एक्स स्क्वायर का कितना हो जाता minus two x, minus two x, ये दो से दो कैंसिल हो जाता, दो दो से दो कैंसिल हो जाता ना, और ये हो जाता कितना आपके पास, सॉरी यहाँ पर एक बटे दो होता ना, एक बटे दो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। यहाँ पर तो एक काम करिए, ये माइनस माइनस प्लस हो जाता ना, और तो प्लस हो जाता तो प्लस एक्स हो जाता, और ये कितना हो जाता वन माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर दो एक कम दो, दो एक तीन, माइनस तीन बटे दो, और ये नीचे जाकर प्लस हो जाता। इतना ईजी था, है ना, इतना इजी था, लेकिन मैंने थोड़ा सा लंबा चौड़ा कर दिया। इस तरीके से करना आप लोग, इजी मेथड, ठीक है। मैंने क्या कहा, ये अंडर रूट है, नीचे प्लस है, ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, इसका अवकलन करेंगे तो ये सामने आएगा, फिर माइनस वन घटेगा, इसका अलग अलग से अवकलन होगा तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स। और यदि ये कठिन लगे तो ये लंबा मेथड भी ठीक है, है ना, क्योंकि आपने पिछला क्वेश्चन इसी मेथड से किया था।
अगला क्वेश्चन देखिए, y इक्वल है x sin x हो तो सिद्ध कीजिए d square y upon d x square equal to cos x minus x sine x. इस प्रकार के क्वेश्चन हमने कराया है, लेकिन फिर भी करा देता हूँ, बहुत ईजी है, हल करना है। Y इक्वल कितना दे के रखा है, x sin x, ठीक है, तो d y upon d x निकालते हैं, यानी एक बार अवकलन इधर कर देते हैं d upon d x x sine x. यहाँ पर दो फलन है स्टूडेंट, तो पहला फलन दूसरे का अवकलन साइन एक्स का कॉस एक्स हो जाएगा, फिर बीच में होता है प्लस, प्लस होता है दूसरा फलन साइन एक्स और एक्स का अवकलन कितना होता है एक। ये आपके पास आ चुका है d y upon d x. पुनः अवकलन करेंगे, पुनः अवकलन कर देते हैं तो d square y upon d x square इधर हो जाता है, डी अपान डी एक्स हो जाएगा x cos x plus sine x, ठीक। यहाँ पे दो फलन है अलग अलग, तो देखिए इसका क्या होता है स्टूडेंट, फलन इंटू फलन, पहला फलन दूसरे का फलन तो माइनस साइन एक्स, अब इसकी बात कर रहा हूँ, प्लस दूसरा फलन पहले का अवकलन तो एक, और साइन एक्स का अवकलन क्या होता है, साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, तो कॉस एक्स कॉस एक्स कितना, टू कॉस एक्स, अरे माइनस वाले को बाद में लिख देते हैं। देखिए बिल्कुल सा इजी है मेरे भाई, कोई दिक्कत नहीं, ये आपका प्रूव हो चुका है, देख सकते हैं सिंपल तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इस क्वेश्चन को करिए, बहुत ही इजी है और मैं समझता हूँ कि ये आपसे बन जाएगा, लेकिन फिर भी हल करके दिखा देता हूँ। फटाफट करना है ना, इसको डायरेक्ट करने की कोशिश करेंगे, देखिएगा डायरेक्ट करूंगा, कंफ्यूज बस मत होना आप लोग। देखिएगा डायरेक्ट कर रहा हूँ, एक बार अवकलन कर रहा हूँ। पहली बार जब अवकलन करूंगा तो साइन एक्स का सीधा कॉस एक्स हो जाएगा और कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर दोबारा अवकलन कर रहा हूँ, बस तीन से चार लाइन हो जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। डायरेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि कुछ छोटे क्वेश्चन है यार, आप लोगों से बन जाएंगे। कॉस एक्स का अवकलन हो जाएगा माइनस साइन एक्स, ठीक, और ये साइन एक्स का आपका कॉस एक्स हो जाएगा। अब दोनों में से माइनस कॉमन ले लेंगे, दोनों में से माइनस कॉमन ले लेंगे तो कितना बचेगा, two sine x plus three cos x. अभी देखो ये बाई का मान है, ये बाई का मान है, ये किसका मान है, बाई का मान, तो d square y upon d x square minus y, और इसको पक्षांतर कर दोगे तो आपका प्रूफ हो जाएगा d square y upon d x square plus y equal zero, और यही आपको प्रूव करना था, तो प्रूव्ड, सिद्ध हुआ, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तो बिल्कुल इजी था जो कि बन जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, y इक्वल टेन एक्स है तो सिद्ध कीजिए d square y upon d x square equal to by d y upon d x. आज आप लोग कहेंगे कि सर छोटे क्वेश्चन ला रहे हो, जो भी आपकी एक्सरसाइज में है छोटे क्वेश्चन तो छोटे क्वेश्चन भी करा रहा हूँ। चलिए हल करते हैं। बड़े क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने बहुत सारे कराए हैं जो कि आप लोग शायद देखे होंगे, नहीं देखे हो तो जरूर देख लेना। एक बार अवकलन करते हैं तो डी अपान डी एक्स हो जाएगा और बाई हो जाएगा। जब अवकलन करेंगे स्टूडेंट यहाँ पर तो डी अपान डी एक्स लिखेंगे और कितना हो जाएगा टेन एक्स, टेन एक्स का अवकलन होता है sec square x, tan x का सेक स्क्वायर एक्स, पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर तो कितना हो जाएगा d square y upon d x square, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा d upon d x sec x, sec square x. Sec square x का अवकलन होता ही नहीं है, तो एक काम करते हैं, इसको अपन इसको तोड़ लेते हैं। तोड़ क्या लेंगे, sec x into sec x, या कि आप इसको टी मान लो। सॉरी स्टूडेंट, थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ होगा मोबाइल से, लेकिन इसको अपन क्या मानेंगे, टी, ठीक है। तो इसको अपन लेते हैं टी मान लेते हैं, सेक एक्स को टी मानेंगे तो क्या होता है देखिएगा ना, टी स्क्वायर का अवकलन होता है टू टी, तो टू सेक एक्स, और पुनः जो टी होता है पुनः उसका अवकलन करते हैं। अब बार बार प्रैक्टिस करते हुए आपसे ये बनने लगा होगा। अब टू सेक एक्स है और इसका अवकलन होता है sec square x into tan x, sec x का अवकलन होता है sec square x into tan x. अब इसको देखा जाए तो टू सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा और इंटू टेन एक्स हो जाएगा, ठीक। और इधर आ गया d square y upon d x square. अब देखिए जो टेन एक्स है, जो टेन एक्स है वो तो बाई है, वो तो बाई है, लेकिन जो सेक स्क्वायर एक्स है वो d y upon d x है। तो यहाँ पर अपन लिख सकते हैं d square y upon d x square, two है तो टू, टेन एक्स आपका वाई है और सेक स्क्वायर क्या है d y upon d x है। और यही आपको क्या करना था, प्रूव करना था, तो आपका ये हो गया सिद्ध, प्रूव्ड हो गया कंप्लीट। तो इसमें दो बार आपको यहाँ पे दो मेथड कर सकते हैं, sec x into sec x, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, तो सिंपल तरीका से इसको टी मान लेंगे। टी स्क्वायर का टू टी होता है, टी का तो वैल्यू रखेंगे, फिर टी का अवकलन होगा तो सेक एक्स का पुनः अवकलन होगा तो sec x into tan x हो जाएगा। तो इस प्रकार से स्टूडेंट ये क्वेश्चन तो बिल्कुल सिंपल तरीके से आपसे बन ही गया होगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास y इक्वल सेक एक्स, तो d square y upon d x square बराबर sec x into sec square x plus tan square x निकालना है आपको। तो इसको भी डायरेक्ट करने की कोशिश करेंगे। देखिए वाई बराबर कितना है, सेक एक्स है। अब यदि आप अवकलन कर दें तो d y upon d x कितना हो जाएगा, सेक एक्स का अवकलन sec x into tan x होता है, तो एक बार लिख देता हूँ, सेक एक्स का अवकलन कितना होता है, sec x into tan x, इतना हो गया कंप्लीट। पुनः अवकलन करेंगे तो d square y upon d x square हो जाएगा, d upon d x sec x into tan x. यहाँ पर दो फलन है, ध्यान दीजिएगा ना, तो पहला फलन दूसरे का अवकलन तो टेन एक्स का होता है सेक स्क्वायर एक्स, फिर दूसरा फलन टेन एक्स, फिर सेक एक्स का अवकलन sec x into tan x. अब देखिए ये आंसर आ गया आपका, दोनों में से सेक एक्स कॉमन ले लें, सेक एक्स कॉमन ले लो तो यहाँ पर बचेगा सेक स्क्वायर एक्स और टेन का टेन से गुणा होगा तो टेन स्क्वायर एक्स। सिद्ध हो गया ना, प्रूव हो गया। कितना इजी है। मैंने क्या कहा, दो फलन है तो पहला फलन दूसरे का अवकलन, फिर दूसरा फलन पहले का अवकलन। तो पहला फलन सेक एक्स माना हमने, दूसरे का अवकलन टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स, फिर प्लस दूसरा फलन टेन एक्स माना हमने, पहले का अवकलन sec x into tan x. Simple तरीका से सेक एक्स हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ बचा sec square x, tan x, tan x, tan square x और सेक एक्स कॉमन आ गया। सिद्ध क्या करना था, sec square x plus tan square x, जो कि सिद्ध हो चुका है। इस क्वेश्चन को देखें, y इक्वल है साइन इनवर्स एक्स का square, y equal sine inverse x का स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा। तो सिद्ध करना आपको one minus x square d square y upon d x square minus x d y upon d x minus two equal zero. और इसी प्रकार के क्वेश्चन स्टूडेंट पूछे जाते हैं, ध्यान रखना, इसी प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए हल करते हैं। Y इक्वल कितना दे के रखा है, साइन इनवर्स एक्स स्क्वायर, अवकलन करना है d y upon d x, तो डी अपान डी एक्स हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स का स्क्वायर। देखिएगा, थोड़ा सा देखिएगा, इसको हम टी मानेंगे, टी स्क्वायर का अवकलन होता है टू टी, टू टी इसको हमने टी माना था, और पुनः टी का अवकलन होता है जिसका साइन इनवर्स एक्स का अवकलन होगा वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये सिंपल तरीके से हो गया, कुछ भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए इतना में। अब करेंगे क्या, इसको पक्षांतर कर देंगे इधर, तो under root one minus x square हो जाएगा, d y upon d x हो जाएगा, और इधर आ जाएगा टू साइन इनवर्स एक्स, और पुनः अवकलन कर देंगे, d upon d x one minus x square d y upon d x. इसको भी दो फलन मानकर चलेंगे, टू बाहर ले लेते हैं, d upon d x sine inverse x. ध्यान यहाँ पे ये देना है कि पहला फलन दूसरे का अवकलन यानी d upon d x d y upon d x, फिर दूसरा फलन पहले का अवकलन मतलब d upon d x root one minus x square equal sine inverse x का अवकलन बता सकते हैं one upon under root one minus x square होता है। अब यहां पर कितना हो जाएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर है ही है और d square y upon d x square हो जाएगा। यहां पर ध्यान देना, यहां पर ध्यान देना आप, d y upon d x तो रहने दीजिए, रूट टी का one upon two root t होता है और फिर वन माइनस एक्स स्क्वायर का अवकलन होगा तो माइनस टू एक्स होगा, जो कि two upon under root one minus x square ये बराबर पे लिखा जाएगा। दो से दो क्या हो गया कैंसिल, इसका पक्षांतर इधर भी करेंगे तो इधर भाग में सब में आकर गुणा हो जाएगा, तो रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इधर भाग में इधर आकर गुणा होगा, सभी में गुणा होगा, ठीक है। और ये d y upon d x तो रहने दीजिए, यहाँ पर बचेगा स्टूडेंट माइनस एक्स और गुणा हो जाएगा तो under root one minus x square, और नीचे कितना है under root one minus x square equal to, इससे क्या हो गया कैंसिल, क्या हो गया कैंसिल, जी हाँ। अब कितना बचा one minus x square d square y upon d x square बचा, ये माइनस सामने लिया x d y upon d x, इतना हो गया। इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में होगा, जीरो हो जाएगा, सिद्ध हो गया। दिखने में थोड़ा सा कठिन दिखा करता है लेकिन स्टूडेंट बिल्कुल इजी रहता है, और इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान रखना हमेशा, इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो सिंपल तरीके से पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से स्टूडेंट आप लोगों ने सात क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए और ढेर सारे क्वेश्चन आपके बुक्स में हैं, ठीक है। तो लगभग आपको चार वीडियो मिल गए एक एक्सरसाइज के, हर एक वीडियो में कम से कम पाँच से छः तो करा ही दिया, तो समझिए पाँच चौको बीस, यदि छः करा दिया तो पाँच छक्का तीस, यानी पच्चीस से तीस क्वेश्चन मैंने करा दिया। और आप लोग भी यदि एक एक क्वेश्चन सेम करेंगे तो पच्चीस क्वेश्चन आप और कर लोगे, तो पचास क्वेश्चन यदि एक एक्सरसाइज से कर लोगे तो ऐसा नहीं है कि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनेंगे, ठीक है। तो मैक्सिमम क्वेश्चन करा रहा हूं मैं, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करा रहा हूं। मैं गारंटेड कहता हूं कि यदि आप इतना करेंगे तो किसी प्रकार का क्वेश्चन आ जाएगा यदि आपके एग्जाम में ना, तो आप आसानी से हल कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो प्लीज मेरा कहना यही है कि आप लोग क्रम से पढ़ें, पूरा विधिवत पढ़ें और जितने भी क्वेश्चन आपके बुक्स में हो उनको भी पढ़ते चलें। और आपके लिए मैं लगातार वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, अगले दिन से अगला एक्सरसाइज होगा जो कि यदि आप बाद में देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट फिर चलते हैं, इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।